आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सही उत्तर हो जाएगा एच आई जे के, ठीक है, एच आई जे के हो जाएगा इसका सही उत्तर। ई एफ जी एच का संबंध एच आई जे के से हो जाएगा, ठीक है, सही उत्तर आप लोगों का। तो इस प्रकार के क्वेश्चनों को करने के लिए सबसे पहले आपको पैटर्न फाइंड करना होता है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सात का संबंध जिस प्रकार से पचास से है उसी प्रकार से यहाँ पे आपको ग्यारह का संबंध बताना था। जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे सात का संबंध आप लोग पचास, सात को आप लोग पचास कैसे बना सकते हैं, तो हम ये जानते हैं कि सात का स्क्वायर होता है उनचास, उनचास में अगर हम एक ऐड कर देते हैं हो जाता है पचास, यानी कि स्क्वायर करके एक जोड़ा गया, ठीक है। तो इसी प्रकार से हम लोग ग्यारह में भी उसी प्रकार से पैटर्न फॉलो करेंगे। ग्यारह का स्क्वायर करते हैं तो ये आपका एक सौ इक्कीस आ जाएगा, प्लस वन किया तो एक सौ बाईस इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा एक सौ बाईस, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कुल्हाड़ी को जो है यहाँ पे अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, कुल्हाड़ी का संबंध, कुल्हाड़ी जो संबंध जो है काटने से है उसी प्रकार से गोंद का संबंध किससे होगा, ठीक है। कुल्हाड़ी का संबंध जिस प्रकार से काटने से है उसी प्रकार गोंद का संबंध किससे होगा। तो कुल्हाड़ी जैसा जैसा कि आपको पता है कुल्हाड़ी का जो काम होता है वो काटना होता है किसी भी चीज़ को, ठीक है। उसी प्रकार से गोंद का संबंध क्या होता है, चिपकने से होता है, ठीक है, चिपकाना से होता है। तो जिस प्रकार से कुल्हाड़ी का प्रयोग किसी चीज़ को काटने में किया जाता है उसी प्रकार से जो गोंद का प्रयोग है आपको चिपकाने में यूज़ किया जाता है, ठीक है, गोंद को। तो गोंद का आपका चिपकाना इसका सही हो जाएगा। देश का संबंध राष्ट्रपति से है, उसी प्रकार से राज्य का संबंध किससे है, तो आपको पता होगा देश से जो है सम, जो संबोधित है राष्ट्रपति करता है, उसी प्रकार से राज्य का जो प्रधान होता है वो आपका राज्यपाल होता है, ठीक है। देश का जो प्रधान होता है वो आपका राष्ट्रपति होता है, जबकि राज्य का प्रधान आपका राज्यपाल होता है। तो राज्यपाल इसका क्या था, सही उत्तर था, राइट आंसर था। अगला क्वेश्चन है, गैराज का संबंध जिस प्रकार से मोटर कार से है उसी प्रकार से ये सभी को चार पांच ऑप्शन दिए थे, इनमें सही ऑप्शन बताना था। तो आपको बता दें गैराज का संबंध जिस प्रकार से मोटर कार से है उसी प्रकार से यहाँ पे जो है अस्तबल का संबंध जो होगा वो घोड़े से होगा, ठीक है। ये ऑप्शन आपका इसमें से सही था। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आंसर आता है तो आप लोग comment सेक्शन में जरूर comment करते रहें। यदि प्लस का अर्थ गुणे का अर्थ प्लस है, वाई का अर्थ यहाँ पे आप लोगों को माइनस है, जेड का अर्थ डिवाइड है और पी का अर्थ गुणा है, तो यहाँ पे आप लोगों को इस समीकरण की वैल्यू फाइंड करनी थी। तो आप लोगों को दिया हुआ व्यंजक लिखना है। सबसे पहले दिया हुआ व्यंजक हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। Ten P two X two Y पाँच, ठीक है। पी का संबंध गुणे से है, एक्स का संबंध प्लस से है, वाई का संबंध माइनस से है। तो दस दूना बीस, बीस पाँच पच्चीस में से माइनस पाँच करेंगे तो यहाँ पे बीस इसका क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, यदि एक प्लेट पांच प्लेट जो है A B C D E इस प्रकार से है कि ए जो है ए के ऊपर, ए के ऊपर ई, ए के ऊपर क्या है ई, बी के नीचे सी, बी के नीचे यहाँ पे होगा कहीं सी, ठीक है। इसके बाद बोला है ए के नीचे बी है, ए के नीचे बी है, सी के ऊपर डी है, सी के ऊपर क्या है डी है, तो यहाँ पे आप लोगों को डी लिखना है। तो इस प्रकार से आप लोगों को जब पूरा समझ में आ जाएगा कि सबसे पहले ई होगा, ठीक है, इसके बाद ए बी, इसके बाद डी, इसके बाद सी। तो यहाँ पे सबसे इसके बाद पूछा है सबसे नीचे कौन सा फ्लैट होगा, तो सबसे नीचे होगा सी फ्लैट, ठीक है। तो सबसे नीचे कौन सा होगा, सी फ्लैट होगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी। सबसे नीचे कौन सा फ्लैट होगा, सी, इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रेलवे आरक्षण सूची में श्याम का स्थान जो है ऊपर से इकतीसवां है, मोहन का स्थान नीचे से तीसवां है। तो यदि दोनों स्थिति की बदल यदि दोनों की स्थिति बदल दी जाए तो मोहन की स्थिति है नीचे से इकतालीसवां हो जाती है। दोनों के बीच आरक्षण सूची में कितने व्यक्ति हैं, तो ये सही आंसर आप लोगों को इसका बताना है। आपको बता दें इस प्रकार के सवालों करने के लिए आप लोग यहाँ पे आराम से सोच भी सकते हैं, क्योंकि ये आराम से आप लोग अगर सोचेंगे, थॉट प्रोसेस का यूज़ करेंगे, आराम से आप लोग इसका आंसर निकाल ले जाएंगे। अगर इस प्रकार से सवाल पूछा जाए कि राम का पहले से आठवां स्थान है, ठीक है, आखिरी से भी आठवां स्थान है, तो आप लोग यहाँ पे बता पाएंगे कि कुल कितने कक्षा में संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता चलनी चाहिए कि राम के पहले भी सात होंगे, ठीक है, राम के बाद भी सात होंगे, यानी कि सात सात चौदह और एक राम पंद्रह। लेकिन अगर आप ऐसे जोड़ेंगे आठ आठ सोलह हो जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे गलत हो जाएगा, जबकि आंसर आपका पंद्रह आता है। तो आप लोग इस प्रकार से थोड़ा अगर माइंड का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे आपको बता दें आंसर आप लोगों का जो राइट आंसर है वो है आपका दस व्यक्ति, ठीक है। दोनों के बीच आरक्षण सूची में दस व्यक्ति होंगे, किस प्रकार से होंगे, तो प्रारंभिक व परिवर्तन स्थान के बीच मौजूद व्यक्तियों की संख्या बराबर मोहन की परिवर्तित परिवर्तित क्रम माइनस का प्रारंभिक क्रम और माइनस का वन, ठीक है, जिस प्रकार से हमने आपको बताया था माइनस वन जरूर करना पड़ता है इस प्रकार के सवालों में। तो आपका दस इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर दस हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विक्रम जो है साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम इसका राइट आंसर है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये आपका तिरुवनंतपुरम में है, राइट आंसर आपका तिरुवनंतपुरम सही उत्तर है। अगला है रा, राष्ट्रीय कानून दिवस कब मनाया जाता है? तो सही उत्तर है छब्बीस नवंबर को हर वर्ष जो है राष्ट्रीय कानून दिवस मनाया जाता है। छब्बीस नवंबर इसका सही उत्तर हो जाएगा। विश्व सुनामी जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है आपका पाँच नवंबर को हर वर्ष जो है विश्व सुनामी जागरूकता जागरूकता दिवस मनाया जाता है। कोयना बांध स्थित है, कहाँ पर स्थित है? कोयना बांध जो है ये आपका महाराष्ट्र में स्थित है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र इसका सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। कोयना बांध महाराष्ट्र में स्थित है। भारत आने वाले जो है सागरी मार्ग या समुद्री मार्ग की खोज किसने की थी? तो वास्को डिगामा ने की थी। राइट आंसर वास्को डिगामा इसका सही उत्तर था। विश्व शौचालय दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों इसका सही उत्तर था उन्नीस नवंबर को विश्व शौचालय दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, बुंदेलखंड का लोकप्रिय गीत कौन सा है? तो दोस्तों रसिया इसका सही उत्तर है। बुंदेलखंड का जो लोकप्रिय गीत है ये आपका रसिया है। रसिया इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। मसूल जो है गजल गायक गुलाम मुस्तफ़ा खां का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था? तो ये राइट आंसर था बदायूं।
उत्तर प्रदेश के बदायूं शहर में जन्म हुआ था इनका, गुलाम मुस्तफ़ा खान का। अगला क्वेश्चन है, संसद भवन की जो नींव है कब रखी गई थी? तो इसका सही उत्तर था 12 फरवरी 1921 ईस्वी में जो है संसद भवन की जो नींव थी वो रखी गई थी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? 12 फरवरी 1921। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राष्ट्र जो आपको चंद्रशेखर आज़ाद कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो ये आपका उत्तर प्रदेश कानपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, श्रीलंका का प्राचीन जो नाम है ये क्या था? तो सीलोन था। श्रीलंका का प्राचीन नाम जो था वो था आपका सिलोन। सिलोन इसका क्या हो जाएगा? सही उत्तर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा सिलोन। ठीक है, श्रीलंका का प्राचीन नाम आपका सिलोन था, राइट आंसर आपका सिलोन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन इस प्रकार से महर्षि का संधि बताना था और यहाँ पे आपको बता दें तस्मो आया था। ठीक है, तो यहाँ पे आम्र इसका सही उत्तर था। इसके बाद महर्षि शब्द में कौन सी संधि है? तो बता दें इसका सही उत्तर था गुण संधि। ठीक है, महर्षि शब्द में जो है गुण संधि है। राइट आंसर क्या था? गुण संधि इसका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो सही उत्तर था पंक्ति। ठीक है, पंक्ति उसमें से जो है स्त्रीलिंग था और बाकी सब क्या थे? पुल्लिंग थे। अगला क्वेश्चन है, एक्स और उसके दादाजी की आयु का अंतर। यहाँ पे राम है और उसके दादा दादाजी है। ठीक है, राम की आयु हम एक्स मानते हैं, उसके दादाजी की आयु हम लोग वाई मानते हैं। इनकी आयु का अंतर दिया पचास वर्ष। ठीक है, उसके बोला छः छः वर्ष बाद जो है दोनों की आयु का जो योग है वो एक सौ बावन हो जाता है। यानी कि छः छः तो हम लोग बारह मान लेते हैं। ठीक है, एक्स वाई तो उनकी प्रारंभिक आयु है, बारह बढ़े, बारह साल बढ़े दोनों के, तो बारह को इसको हम माइनस कर देते हैं, एक्स प्लस वाई कर देते हैं, बारह माइनस कर देते हैं, एक सौ चालीस जोड़ देंगे, टू एक्स बराबर एक सौ नब्बे और एक्स बराबर आपका नाइन्टी फाइव आ जाएगा और वाई बराबर फोर्टी फाइव आ जाएगा। तो ये दादाजी की नाइन्टी फाइव और वाई बराबर जो आपकी राम था उसकी फोर्टी फाइव आयु हो जाएगी। पर्यायवाची चुनना था तो अम्ल का पर्यायवाची इमली होता है, सही उत्तर क्या था? इमली इसका राइट आंसर था। अम्ल का पर्यायवाची क्या होता है? इमली होता है, इमली इसका सही उत्तर था। उद्गम हो गया, दुर्गम हो गया, ठीक है, तो इस प्रकार से जितने भी क्वेश्चन बनते हैं इन सभी का जो है उपसर्ग बताना था। तो इस प्रकार के क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहले आप लोग जो पहले ही होता है आपका उद्गम, ठीक है, तो ये सुगम, इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन होते हैं सभी में उपसर्ग जो है पहले ही वाला होता है। तो उद इसका सही उत्तर था। उद्गम शब्द में जो है उपसर्ग उद है, उद राइट आंसर है। नाम लगाना यानी कि मूल्यांकन करना, ठीक है, मूल्यांकन करना इसका सही उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अमेजोन का सीईओ कौन है? अमेजोन के क्या है सीईओ कौन है? तो आपको आंसर बताना है। सही उत्तर था आपको बता दें Andrew R Jassy, Andrew R Jassy इसका सही उत्तर था, राइट आंसर था एंड्रयू आर जैसी जो थे यही आप लोगों के बता दें अमेजोन के क्या थे? सीईओ थे, ठीक है। Which is the smallest bone of human body सबसे छोटी बोन यानी कि हड्डी का नाम बताना था मानव शरीर के। सती प्रथा का अंत जो है राजा राम मोहन राय द्वारा किया गया था। तो ये सभी क्वेश्चन आप लोगों के। अब अगला क्वेश्चन था एफ़ आई।
गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम चेंज करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, अनुच्छेद 32 किससे संबंधित है? प्रैक्टिस सेट में सभी क्वेश्चन बार बार मैंने आपको ये करवाए थे। अनुच्छेद 32 जो है ना, ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है। आर्टिकल संविधान से हर शिफ्ट में दो से तीन क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इस चीज को आप जरूर नोट कीजिए जिनका भी आगे एग्जाम है। नेक्स्ट एक फुल फॉर्म पूछा गया, हर शिफ्ट में एक या दो फुल फॉर्म से क्वेश्चन बन रहा है। सीएनजी का फुल फॉर्म पूछा गया था तो कंप्रेस्ड नेचुरल गैस जो है ना, सीएनजी का फुल फॉर्म होता है। वहीं बात करें एलपीजी, एलपीजी का फुल फॉर्म होता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ये आने वाले शिफ्ट में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि चंद्रशेखर आजाद की मृत्यु जो है ना वो कहां पर हुई थी? देखिए चंद्रशेखर आजाद की मृत्यु इलाहाबाद में हुई थी और उस पार्क का नाम क्या है? चंद्रशेखर आजाद पार्क का नाम है। यहाँ पे देखिए इलाहाबाद का नाम अब आपको मालूम होगा वर्तमान में प्रयागराज है, पर आज वाले क्वेश्चन में जो है ना ऑप्शन में इलाहाबाद ही दिया हुआ था, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि निर्वाचन आयोग का मुख्यालय जो है वो कहां पर है? निर्वाचन आयोग का मुख्यालय दोस्तों नई दिल्ली के शहर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था गोदावरी नदी की सहायक नदी कौन-कौन सी है? अब देखिए ऑप्शन पर डिपेंड करता है कि ऑप्शन में कौन-कौन से नदियों के नाम थे। वैसे दोस्तों अगर अपने बात करें गोदावरी नदी की प्रमुख सहायक नदियां तो पेग-, पेगंगा नदी, प्राणहिता नदी, इंद्रावती नदी, मंजीरा, सबरी नदी और मनेर, ये सभी क्या है? गोदावरी की सहायक नदियां हैं। अब इनमें से कौन सा आपके ऑप्शन में था वही डिपेंड करता है आंसर पे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, करंट अफेयर का ही कह सकते हैं, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 जो हुआ है उसमें कांग्रेस पार्टी को कुल कितनी सीटें मिली थी? कांग्रेस पार्टी को टोटल 19 सीटें मिली थी और कांग्रेस पार्टी ने अलायंस में चुनाव ये लड़ा था आरजेडी के साथ, जिसमें आरजेडी को टोटल 75 और सर्वाधिक सीटें मिली थी इस चुनाव में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था हिंदी का कि नलीन का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? नलीन का पर्यायवाची शब्द बताइए। तो देखिए पुष्कर, पुंडरीक, कमल, पंकज, ये सभी क्या हैं? नलीन के पर्यायवाची हैं। इनमें से कौन सा आपके ऑप्शन में था वो दोस्तों उसके हिसाब से आपको आंसर करना था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कांटों पर लेटना मुहावरे का अर्थ क्या होता है? कांटों पर लेटना मुहावरे का अर्थ पूछा था तो इसका अर्थ होता है बेचैन होना। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट एक क्वेश्चन पूछा था आपसे, द्वितीय सिकंदर के नाम से कौन जाना जाता है? द्वितीय सिकंदर के नाम से अलाउद्दीन खिलजी को जाना जाता है। इसे सिकंदर ए सानी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, श्रीलंका का प्राचीन नाम, पुराना नाम पूछा श्रीलंका का, तो श्रीलंका का प्राचीन नाम सिलोन है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था आज के एग्जाम में, आसक्त का विलोम शब्द बताइए। आसक्त का विलोम शब्द पूछा तो इसका हो जाएगा अनासक्त। आज दोस्तों हिंदी के क्वेश्चन काफी इजी टू मॉडरेट थे। ठीक है, एक क्वेश्चन आया था कि युमथांग जो घाटी है ना वो कहां पर है। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, ये युमथांग घाटी से क्वेश्चन था। तो देखिए युमथांग घाटी उत्तरी सिक्किम जिले में समुद्र तल से 3575 की, मीटर की ऊंचाई पर यह स्थित है। यह घाटी सिक्किम की राजधानी गैंगटोक से 148 किलोमीटर की दूरी पर है। ठीक है दोस्तों, एक क्वेश्चन था भरतनाट्यम का जनक किसे कहा जाता है, यह क्वेश्चन पूछा गया। भरतनाट्यम का जनक पूछा गया तो देखिए भरतनाट्यम का उद्भव और विकास तमिलनाडु और उसके आसपास के मंदिरों से हुआ है। यह एकल स्त्री नृत्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों बंगाल विभाजन, ये कल भी पूछा गया था, ये क्वेश्चन आज रिपीट हुआ है। बंगाल विभाजन कब हुआ तो ये 1905 में हुआ था। इस समय जो वायसराय थे वो लॉर्ड कर्जन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था दोस्तों, स्वार्थी का विलोम शब्द बताइए। दो से तीन विलोम शब्द पूछे गए हैं और दो से तीन पर्यायवाची शब्द पूछे गए हैं। स्वार्थी का विलोम शब्द होता है परार्थी और निस्वार्थ, ये दोनों ही होते हैं। अब एग्जामिनर पे डिपेंड करता है कि दोनों में से कौन सा आज के ऑप्शन में दिया हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि यमुना का पर्यायवाची शब्द क्या होता है। यमुना का पर्यायवाची शब्द पूछा तो दोस्तों रवितनया, जमुना, कालगंगा, भानुजा व कृष्णा, ये सभी यमुना के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। एक और आया था कि कोयल का पर्यायवाची शब्द बताइए, तो कोकिला, पीक, काकपाली, बसंत दूत, सारिका, कुहिकिनी, वनप्रिया, ये सभी क्या हैं, ये कोयल के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कि व्हाट्सएप में यूपीआई पेमेंट हेतु अपना पार्टनर किसने, पार्टनर जो है किसको बनाया है। तो देखिए दोस्तों State Bank of India, HDFC bank, ICICI bank, Axis bank और जियो पेमेंट्स बैंक को बनाया है। अब इनके अलावा जो ऑप्शन में था, अगर आपसे पूछा कि नहीं तो आपको वो टिक करना था। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन आया था इंटरनेशनल क्रिकेटर बनने के लिए भारत में न्यूनतम आयु क्या है। अगर भारत में आपको इंटरनेशनल क्रिकेटर बनना है तो आपकी न्यूनतम आयु 15 वर्ष तो होनी ही चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि भारत के प्रथम जो निर्वाचन आयुक्त हैं वो कौन है। तो भारत के प्रथम निर्वाचन आयुक्त हैं सुकुमार सेन जी। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आया था कि हथीनी कुंड बांध कहां पर है। हथीनी कुंड बांध दोस्तों ये आपका हरियाणा में है।
यमुनानगर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कि सबसे जो सशक्त परमाणु केंद्र है वो कहां पे है? सबसे सशक्त परमाणु केंद्र ये आपका पोखरण राजस्थान में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? मध्य प्रदेश के राज्यपाल हैं मंगू भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को क्या कहते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया के घास के मैदान को डाउन्स कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन था दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी थी? देखिए दोस्तों, भारत की राजधानी को स्थानांतरित किया गया था दिल्ली में सन 1912 में। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था बनेरघट्टा नेशनल पार्क कहां पर है? बनेरघट्टा नेशनल पार्क ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था वायुसेना के अध्यक्ष कौन है? तो वी आर चौधरी वायुसेना के अध्यक्ष हैं। तो देखिए लगभग जो क्वेश्चन आज पूछे गए थे सभी अपने कर चुके हैं। अगर कुछ और क्वेश्चन रह गए हैं तो अगर आपका एग्जाम था तो आप comment कर देना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।